बी prophase. prophase समसूत्री विभाजन के प्रारंभ होते ही कोशिका में निर्जलीकरण शुरू होने लगता है। इसके परिणाम स्वरूप कोशिका और तत्पश्चात क्रोमेटिन जाल भी स्पष्ट नजर आने लगते हैं। इसके पश्चात क्रोमेटिन जाल के धागे टूटकर अनेक छोटे छोटे टुकड़ों में परिवर्तित हो जाते हैं। ये टुकड़े गुण सूत्रों क्रोमोसोम्स होते हैं। प्रत्येक गुण सूत्र पर दानेदार रचनाएं दिखाई पड़ती है जिन्हें क्रोमोमियर क्रोमोमियर कहते हैं। प्रारंभ में गुण सूत्र थोड़े लंबे होते हैं। प्रत्येक जीव की कोशिकाओं में गुण सूत्रों की संख्या निश्चित होती है। प्रत्येक गुण सूत्रों में एक विशिष्ट स्थान होता है जिसे सेंट्रोमियर सेंट्रोमियर कहते हैं। इसके पश्चात गुण सूत्रों की लंबाई में दो अर्धभागों में विभाजन होता है, परंतु दोनों अर्धभाग एक दूसरे से सेंट्रोमियर पर जुड़े रहते हैं। प्रत्येक अर्धभाग को अर्धगुणसूत्र या क्रोमेटिड क्रोमेटिड्स कहते हैं। जंतु कोशिका में तारककाय सेंट्रोसोम दो भागों में विभाजित होकर कोशिका के दोनों ध्रुवों पोल्स पर खिसक जाते हैं। प्रत्येक तारककाय को चारों ओर अनेक तारक रश्मियां एस्ट्रल रेस निकलती है। दोनों तारककाय के बीच के कोशिका द्रव्यों में कुछ परिवर्तन होता है। इसके फलस्वरूप दोनों तारककाय के बीच तर्कु धागों स्पिंडल फाइबर्स का निर्माण होता है। इसके पश्चात गुण सूत्रों सिकुड़कर छोटे एवं मोटे हो जाते हैं। पादपों कोशिकाओं में तर्कु धागे तो बनले हैं परंतु तारकाय नहीं पाए जाते हैं। धीरे धीरे केंद्रक झिल्ली गायब डिसअपियर होने लगती है और गुण सूत्रों कोशिका के मध्य में आ जाते हैं। केंद्रक झिल्ली के गायब होने के साथ साथ prophase अवस्था पूर्ण हो जाती है।